Hi friends, welcome to my YouTube channel Agritech with Akash. मैं आकाश कुमार पांडे लेकर हाजिर हूँ प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कृषि विधियों के नाम, जिसमें आ, मतलब कौन सी विधि किस चीज़ से रिलेटेड है, आइए हम आप लोगों को बताते हैं इस वीडियो में। आते हैं हम पहला मेथड देखते हैं सेरीकल्चर। सेरीकल्चर जो है वो रिलेटेड होता है रेशम कीट पालन से। और दूसरा देखते हैं एपीकल्चर। एपीकल्चर क्या होता है? एपीकल्चर जो मधुमक्खी पालन किया जाता है उससे रिलेटेड होता है एपीकल्चर। तो एपीकल्चर रिलेटेड है मधुमक्खी पालन से। तीसरा है पीसी कल्चर। पीसी कल्चर जो होता है वो मत्स्य पालन से होता है, मतलब मछली उत्पादन जो किया जाता है वो पीसी कल्चर के अंतर्गत आता है। और चौथा देखते हैं फ्लोरिकल्चर। फ्लोरिकल्चर में फ्लोरिकल्चर रिलेटेड होता है फूलों के उत्पादन से। और पांचवा देखते हैं विटीकल्चर। विटीकल्चर जो होता है वो अंगूर की खेती के अंगूर की खेती से रिलेटेड होता है। और छठवां है वर्मी वर्मी कल्चर। वर्मी कल्चर मतलब कि कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट जो खाद बनाई जाती है वो केचुआ केचुआ पालन से बनाई जाती है, इसलिए इसको वर्मी कल्चर कहा जाता है और ये रिलेटेड है केचुआ पालन से। और सतवां देखते हैं पोमोकल्चर। पोमोकल्चर जो है वो फलों के उत्पादन से रिलेटेड होता है। आठवां है, आठवां में देखते हैं ओलरीकल्चर। ओलरीकल्चर रिलेटेड होता है सब्जियों के उत्पादन से। और नौवां है हार्टिकल्चर, जो कि बागवानी से रिलेटेड होता है। जैसे हम जो जो फलों की बागवानी या फूल वगैरह लगाते हैं वो हार्टिकल्चर से रिलेटेड होता है। और दसवां है एरोपोट्रिक। एरोपोट्रिक मतलब हवा में पौधों को उगाना, जैसे कोई चीज़ें लटका के जो पौधे उगाए जाते हैं उन्होंने एरोपोट्रिक मतलब मेथड में कहा जाता है। और ग्यारहवां है हाइड्रोपोनिक्स, मतलब पानी में पौधों को उगाना। तो ये चाहे नॉन रिलेटेड एग्रीकल्चर हो या एग्रीकल्चर रिलेटेड एग्जाम हो, ये सबके लिए मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है और इसको आप लोग पूरा याद रखिए। और, और इससे और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। Thank you.